हालो अवरीवन वल्कम टू माई चैनल आज हम क्लास 10th मैट्स की एक्सिसाइज एक पॉइंट वन करेंगे मैंने अपनी प्रीविएस वीडियो में ट्रिग्नोमेट्री की प्रॉपर इंट्रोडक्शन दे दी है कि ट्रिग्नोमेट्री क्या होता है उसके बाद मैंने आपको य तो आप अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो आप जरूर देख लेए आपको लिंक उसका दिस्क्रिप्शन बॉक्स ने मिल जाएगा तो आज हम एक्सिसाइज एट पॉइंट वान का सम नंबर वन करेंगे इन ट्राइंगल एपी सी राइंगल डाट बी A, B इकोलस थू सेनटीमेटर, B, C इकैनल जाट सी राएंगल जलाट गरॉपकर हम लिडिंगा बी मिलड लिटो जण हम प्रैिजिक्वेधर opioid सी राइंगल देख यहां पे जो 90 दिग्री बन रहा है उसको हम वं नेमिंग देदेंगे बी तो दूसरे को एको हमने A लिख दिया दूसरे को तीसरे को उने C लिख दिया तो आगे given क्या है AB equals to 24 cm इत मींज ये AB है तो ये क्या आ गया मारे पास 24 cm आगे BC is 27 cm तो BC ये है तो यहां क्या आ गया 7 cm तो हमें क्या find करना है AC तो हम Pythagoras theorem लगा के AC find कर लेंगे तो जब AC find हो गया तो उसके बाद हम ये जो angles हमने निकालने है sine A, cos A की trigonometric ratio जो हमने निकालनी है फिर हम वो निकालेंगे तो सबचे पहले हम Pythagoras theorem लगाएंगे तो ये लिखाने से पहले हम लिख लेंगे solution में कि हमें given क्या क्या है तो हम लिखेंगे given that given that in triangle ABC angle B equals to 90 degree AB 24 cm, BC 7 cm using the Pythagoras theorem तो Pythagoras theorem का result क्या होता है hypotenuse square equals to perpendicular square plus base square तो अब hypotenuse हमें find करनी है उसका नहीं है AC तो हम यहाँ पे लिख देंगे AC square perpendicular हमें क्या given है एक तो 24 given है दूसरा 7 given तो एक को हम perpendicular ले लेंगे दूसरे को हम base ले लेंगे तो क्या आगया 24 का square plus 7 square तो 24 square कितना होता है 576 और 7 square कितना आगया 7 square 49 इन दोनों को plus करो तो क्या आजाता है 625 तो अब इस side से अगर हमने square हटाया तो यहाँ पे square root आगया तो under root 625 की value कितनी होती है 25 तो it means जो AC हमने निकालना था वो हमारा value किया निकल आई 25 cm value आगई अब यह तीनों value सामें पता है तो अब हम यह easily निकाल लेंगे तो sin A का formula क्या होता है sin A यहाँ पे लिखेंगे part 1 तो sin A का formula होता है perpendicular over hypotenuse तो यह मैंने आपको कल टिकनीक बताई थी पंतित बदरी प्रसाद हर हर बोले सोना चांदी तोले मलब की हर word का मैंने first alpha बट उठाया और वो लिख दिया तो यह S means क्या हो गया sin तो it means यह sin का formula आगया perpendicular over hypotenuse C क्या हो गया cos तो यह cos का formula आगया base over hypotenuse T हो गया tan और tan का formula क्या आगया perpendicular over base तो इस तरीके से मैंने आपको यह technique बताई थी कि formula इस तरह से आपने learn करना है अब बात आती है sin की तो sin का formula क्या है perpendicular over hypotenuse पर अब हम यह देखेंगे कि figure में कौन सा perpendicular है कौन सा hypotenuse है hypotenuse तो clear AC है लेकिन perpendicular देखेंगे तो हम इसको देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ sin A it means angle A की बात हो रही है तो angle क्या है यह A है तो हमेशा क्या होता है कि जोन से angle की बात हो उसके opposite side को हम हमेशा perpendicular लेते है तो it means A के angle के A opposite है BC side तो it means 7 जो है यह हमारा क्या आगया perpendicular तो यहाँ पर यह BC क्या आगया यह क्या आगया हमारा base तो अब यहाँ पर हम P को क्या ले लेंगे BC और hypotenuse तो AC है ही तो BC की value क्या आई BC की value है 7 तो यहाँ पर क्या आगया 7 over AC हमने अभी निकाला 25 तो यह आगया 7 over 25 अब second part में हमने निकालना इसके साथ ही sin A के साथ cos A तो cos A यहां लिखेंगे इसका formula भी क्या हमने किया है base over hypotenuse तो वो हमने लिख लिए base over hypotenuse अब figure में हम देखेंगे base क्या है base क्या है AB तो यहां पर क्या आगया AB over AC तो AB की value क्या given है हमें 24 तो यहां पर आगया 24 over क्या आगया 25 तो यह आगया हमारा first part का answer अब हम चलते हैं second part पे second part पे अब angle change हो गया angle कौन सा आगया C angle आगया sin C और cos C तो C यहां पर आता है तो it means अब C के opposite क्या कौन सी side है AB तो अब हम AB जो opposite side है उसको हम perpendicular ले लेंगे और दूसरी side जो BC है उसको हम base ले लेंगे तो it means अब हम sin C जब निकालेंगे तो formula तो वही रहेगा perpendicular over hypotenuse पर angle की वज़ा से side change हो गई अब C की बात है तो C के opposite AB आ रहा है तो AB यहां पर perpendicular हो गया और hypotenuse तो हमेशा वही रहेगा same तो AB की value है 24, AC क्या आ गया 25 similarly इसी तरह से हमने cos C की value निकालनी है तो वह होता है base over hypotenuse तो अगर हमने अब AB को perpendicular लिया तो base क्या आ गया BC, over क्या आ गया AC तो यह value क्या आ गया हमारी पास 7 over 25 तो यह हमारा second part का answer आ गया I hope आपको यह sum अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा तो sum number 2 हम अपनी next वीडियो में करेंगे अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं पहली बाराज मेरी वीडियो को देख रहे हो तो मेरे चैनल को subscribe करना न भूलिए और अगर मेरे वीडियो अच्छी लगी हो समझ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा तो वीडियो को like जरूर कीजिए और किसी की तरह कोई भी question अगर आपने मुझसे पूछना है तो comment box में पूछ सकते हैं बाई